राशन कार्ड एक बेहत जरूरी दस्तावेज है जिसका इस्तमाल बैंक से लिकर कई अन्य महत्वपूर्ण कार्यों में किया जाता है देश में एक बड़ा वर्ग राशन कार्ड का उप्योग करता है राशन कार्ड किसी भी परिवार के लिए उतना ही जरूरी है जितना की एक व्यक्ति के लिए आधार कार्ड इसमें परिवार के सदस्यों की जानकारी होती है इस कार्ड से सरकार की तरफ से कई तरह तरह की डीलर कम राशन देता है या पूरा राशन देने में आना कानी करता है। अगर आप भी राशन कार्ड के जड़िये राशन लेते हैं और डीलर कम राशन देता है या फिर डीलर अपनी मनमानी करता है तो आप इसके खिलाफ शिकायत भी कर सकते हैं। सरकार द्वारा इस बात की भी सुभधा दी जा रही है कि आप कभी भी डीलर के खिलाफ शिकायत कर सकते हैं। दरसल बिहार में आए दिन राशन डीलरों की मनमानी होती रहती है। राशन डीलर या तो राशन देने से मना कर देते हैं या फिर आपका उज़ित राशन नहीं देते हैं अगर आपके साथ भी इस तरह का वार्दात हुआ है या फिर अब आगे चल कर कभी आपके साथ भी ऐसा हो जाए तो आप क्या करेंगे? तो चलिए हम आपको इस वीडियो में बताते हैं कि अगर आपके साथ भी कभी ऐसा हो जाए तो आप अपने डीलरों की मनमानी को कैसे रोक सकते हैं केंद्रों और राज सरकारों की तरफ से गड़ीबों परिवारों के मदद के लिए तमाम तरह की योजनाय संचालित की जाती हैं राशनकार के जड़िये भी मोदी सरकार और सभी राज सरकारें गड़ीबों तक अनाज पुंचा रही हैं कई दिनों पहले केंद्र की मोधी सरकार ने प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना के तहत एक जन्वडी 2024 तक फ्री राशन मुहया कराने का आदेश दिया था। इसके अलावा बिहार के साथ साथ लगभग सभी राजियों में राशन कार्ड धारकों को सबसिडाइज रेट पर राशन देने का आदेश दिया था। प्रतेक राज सरकार की तरफ से प्रदेश के निवासियों को राशन कार्ड जारी किया जाता है। राशन कार्ड के जड़िये हैं लोग कम कीमत पड़ या फिर फ्री में अनाज हासिल कर सकते हैं। लेकिन कई बार यह भी देखा गया कि राशन देनेज में अनाकानी करते हैं और या फिर कम राशन देते हैं। इससे गरीवों को खूब परिशानी का सामना करना पड़ा लेकिन अगर आपके साथ भी ऐसी किसी तरह की परिशानी होती है तो इसके लिए सरकार ने हेल्प लाइन नमबर जारी किया है। आप इन नमरों पर कॉल करके डीलर के खिलाफ अपने शकार दर्च करा सकते हैं। आपको बता दें कि बिहार वाले 1800-3456-194 पर राशन डीलरों की मनमानी या फिर राशन से संबंधित अपने शकार दर्च करा सकते हैं। साथ ही कई बार तो यह भी देखा जाता है कि राशन कार्ड के लिए ओनलाइन आविदन करने के बाद भी कई महिनों तक राशन कार्ड नहीं मिल पाता है। ऐसी स्थिती में आप इसके शकार भी टॉल फ्री नमबर पर कर सकते हैं।